नमस्कार मित्रों मैं सरवेश के सरवानी आप सभी का इस वीडियो में स्वागत करता हूँ अपने सभी गुरूओं को नमन करता हूँ और आप सभी सब्सक्राइबर्स का दिल से धन्यवाद करता हूँ मित्रों 25 अक्टूबर को लगने वाले सूर ग्रहन का प्रभाव यहाँ पर हम देख रहे हैं यदि सोलर एक्रिप्स 25 अक्टूबर 2022 की बात करें तो यहाँ पर कैंसर साइन पर किस प्रकार से इसका प्रभाव आपको देखने को मिलेगा यानि अगर आपकी करक राशी है तो उ उसकी बात करेंगे 25 अक्टूबर का बनने वाला यह चार्ट है तो चार्ट की बात करें तो उससे पहले एक निवेदन कि यदि आप अभी तक हमारे परिवार का इससा नहीं बने हैं तो नीचे सब्सक्राइब का बटन है उसे दबा करके आप हमारे परिवार का इससा जरू पूजिशन बना हूआ है फिर 10,000 खाली है 6,000 सेडर्ण और प्लूटो की काुजशन है उक्स पूज़ मत्य पूज़ में आपके नेप्चुन रे्ट्रो हो करतेड के रंजिट कर रहे हैं 9,000 में जुप्टर रेट्रो होकर के ट्रांजिट कर रहे हैं और 10,000 में जो युरेनस है वो रेट्रो होकर के ट्रांजिट कर रहे हैं राहु के साथ 11,000 खाली 12,000 में मार्स की पोजिशन है तो अब यहाँ पर यदि इस इस्तिती का आकलन करें और यहाँ पर इसका जो result निकालें तो यहाँ पर एक जो समस्या है वो आपकी energy को ले करके यहाँ पर काफी जो समस्या है वो यहाँ पर होने वाली है काफी ठका हुआ सा मैसूस कर सकते हैं तोड़ा सा आपको frustration भी हो सकता ह और अपने जो माबाप हैं उनसे थोड़ी बहुत समस्याओं का जही सामना करना पड़ सकता है मन मुटाओ हो सकता है उनसे किन्तु मैं यहाँ पर यही suggestion देना चाहूंगा कि अपनी माता का आशिरवाद जरूर प्राप्त करें अपने पिता का आशिरवाद जरूर प्राप् होगा तुमित्रों आपको इस बात का जरूर ध्यान देना है और यदि बात करें कि क्या आपको इस समय जो परिवार का समर्थन है सपोर्ट है वो मिलता हुआ दिखाई देगा तो यहाँ पर इस ग्रहन की इस्तिती से आपको जो पारिवारिक समर्थन है वो आपको ऐसा प् इस इस्तिती आपके हाथ अपने हाथ में है कि क्या आप उसे सुधारना चाहते हैं उस इस्तिती में यदि आप फसे रहेंगे तो वो समस्या आपको बनी रहेगी किन्तु यदि उस इस्तिती से आप बाहर निकलना चाहेंगे तो आप जो समस्या है उससे भी बाहर निकल जाए अब यहां पर आपके अपनी जो एक्छा शक्ति है उसका प्रयोग यहां पर आपको जरूर करना चाहिए जो मानसिक प्युडा है वो आपको जरूर यहां पर होने वाली है बहुत लंबे समय तक इस ग्रहण का प्रभाव नहीं रहेगा लेकिन जो ग्रहन का प्रवाव है वो बहुत तीवरगती से और बहुत ज़्यादा जो पीड़ा है वो यहाँ पर पहुँचाते हुए दिखाई देंगे कस्ट आपको जरूर होगा मानसिक कस्ट आपकी जो संबेदन शीलता है उस पर ठेस जरूर लगने वाला है आपको जो मनोवग्यानिक जो विकार है वो आपके इस्तिती वो आपके बिगड़ सकती है माता से आपका जो मदूर संबंद है वो आपको बनाने की जो प्राथमिक्ता है यह मैं पहले बोल चुका हूँ यहाँ पर यह दिखाई देती है तो यहाँ पर माता से जो मधूर संबंद है वो बनाने की यहाँ पर आपकी जो कोशिश है वो यहाँ पर जरूर होनी चाहिए और जो यह इस्तिती है वो यहाँ पर आपकी जो गलत फहमी है उसकी वजे से निर्मित हो सकती है अब ये गलत पैमी आपकी तरब से हो सकती है आपके अपनी मातास की तरब से भी हो सकती है आपके माता के घर में हैं आपके वाहन और भूमी के घर में हैं यदि आप कोई प्रॉपर्टी लेने का विचार बना रहे हैं तो इस समय बिलकुल भी उसको जो है ना करें कोई रजिस्ट्री कराने जा रहे हों तो उसे एवाइट करें कुछ समय के लिए उसे आगे बढ़ा दें यदि आपने इस समय में कोई प्रापर्टी और रजिस्ट्री का कारी किया तो यहाँ पर आपको अनेक समस्याओं से जो इस्तिती है वो निर्मित होते हुए दिखाई देती है इसलिए यदि आप कोई नई गाड़ी भी खरीदने जा रहे हैं तो कुछ समय कुछ समय जरूर रुक जाएं यह समय आपके लिए नई गाड़ी खरीदने का बिलकुल नहीं है यह समय आपके प्रापर्टी लेने का बिलकुल नहीं है तो किस चीज का समय है यदि हर चीज में negative है तो फिर positive कहां पर है कहां पर आप अपना positive approach रख सकते हैं तो उसकी भी बात करते हैं तो मित्रों यहाँ पर जो पारिवरिक समस्या है हमने उसकी बात की अब यहाँ पर यदि लव लाइफ की बात कर लें तो यहाँ पर लव लाइफ आपकी जो है वो थोड़ा सा डिले जरूर हो सकती है लेकिन लव लाइफ डिस्टर्ब नहीं होगी यहाँ पर जो आपकी लव लाइफ है वो मैरिज में भी कनवर्ट होने का रास्ता यहाँ पर आपको साफ दिखाई होता अब यहाँ पर जदी बात करें कि आपकी जो क्वालिटी है वो इनहेंस कहां पर होगी क्या सभी बाते निगेटिव हैं तो क्या जो आपका मनी मेकिंग आइडिया है क्या वो काम नहीं करेगा तो यहाँ पर निश्चित तोर पर आपकी जो मनी मेकिंग आइडियास हैं वो आपके जरूर काम करते हुए नजर आएंगे बहुत बड़ा छेत्र आपको जो एक्स्प्लोर करना है वो आपको अपनी तरफ जरूर आकर्शित करेगा यदि आप politics में के छेतर में हैं तो politician बहुत अच्छे हो सकते हैं यदि आप कोई industry चलाना चाहते हैं तो यहाँ पर यदि आपकी कुंडली सहयोग करती है समर्थन देती है तो यहाँ पर आपकी अपनी जरम कुंडली यदि उस बात के लिए agree करती है तो यहाँ पर आप कोई ब प्रभाव आपके जीवन है उस पर जरूर पढ़ने वाला है और यह जीवन परियंत आपके ऊपर प्रभाव अपनी चाप छोड़ने की जो च्छमता है वो यहाँ पर रखने वाला है यदि name fame position की और आप बढ़ते हैं तो यहाँ पर name fame position आपको मिलता हुआ जरूर यह समय आपके लिए torch जला करके नए area को ढूणने का समय है अपने professional life को explore करने का समय है यहां पर हर प्रकार से आपकी professional life आपके लिए उत्तम होने वाली है किन्तो यहां पर अपने परिवार का ध्यान आपको जरूर रखना है यदि पारिवारिक लाइफ डिस्टर्ब होगी तो उसकी वज़े से आपकी प्रोफेशनल लाइफ भी डिस्टर्ब हो सकती है तो केवल एक पक्च पे ज़्यादा ध्यान ना दें अपने जो बैलन्स है उसको बना करके रखें दोनों के बीच में तो मित्रों आज की वीडियो यहीं समाप्त करते हैं उम्मीद करते हैं कि अब तक आपने एक लाइक का बटन जरूर दबा दिया होगा और अपनी प्रतिक्रिया दे दी होगी अभी तक अगर हमारे परिवार का सदस्य नहीं बने हैं तो नीचे सब्सक्राइब का बटन है उसे दबा करके हमारे परिवार का सदस्य जरूर बन जाएं अपनी प्रतिक्रिया और अपने कमेंट हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दें मिलते हैं अगले वीडियो में जहां हम बात करेंगे लियो साइन की यानि की आपके जो सिंगल राशी है उसकी बात करेंगे तब तक के लिए नमस्कार